अग्ली दिन कॉंसी स्टाक में पोजेशन मनाएंगे उसी स्टाक की टेखनिकर आउट्टोग, बाइंग लेवल, सेलिंग लेवल, तर्गेट उसबर में चर्चा करेंगे तो चाट पर जाना से पहर आप लोग को जान कर देना चाहूंगा अगर आप लोग मेरे थ्रूट में अकॉंट उपेंड करते है तो आप लोगों को निप्टी ऑफ्शन, बेंग्टी आप्शन, स्टाक प्रोशन, स्टाक प्यूच, बेंग निप्टी प्वूचर रेएखना को जो पर पर चेंगे प्रेमЙंगे बत Hugure करता हूं तो अगले दिन के लिए जो stock हमने select किया उसका नम है Glean Mark Glean Mark को select करने के reason हमें आप लोगे सामने पेश करूँगा और Glean Mark अभी किस condition में है ये भी हम लोग चर्चा करेंगे देखे फ्रंस याँ पर अगर हम लोग देखे सब सब पहले Glean Mark आज की date में यानि 24 थारीक को day pivot level को breakout करते हुए day pivot level के ऊपर close हुआ है यह आप आप लोग देख सकते हैं white color का जो line है ये day pivot level है और आज की date में stock day pivot level को नीचे से breakout करते हुए day pivot level के ऊपर close हुआ है तो हमें अगली दिन के लिए पी बोट एक strong support देगा और एक strong support का का काम करेंगे किर्के stock close हुआ है 636.90 में और day pivot का जो level है 633.88 यानि 2-3, 2-3 से 4 point का difference है सिर्फ इससे जादा नहीं नेक्स्ट हमने क्या देखा आज की date में stock 200 days को positive breakout करते हुए 200 days के ऊपर close हुआ अगर देखा जाए तो stock 200 days के level के नीचे close हुआ है 200 days के नीचे close हुआ था 200 days को break out किया ता लेकिन final close हुआ था 200 days के नीचे 50 days भी support दे रहा था तो 50 days और 200 days के बीच में trade करतो होए close हुआ था और आज की date में 200 days के नीचेए Open हो के 200 days को breakout करतो है day pivot level को भी breakout किया लेकिन सामने कुछ कुछ बाद आये हैं कुछ resistance हैं जैसे के average resistance 100 days closing price 9 days closing price 15 days closing price यह अब आप लोग को 3 DMA level मिल रहा है यह तीनों जो हैं resistance का काम करेंगे तो अगले दिन जहापर close हुआ है बापर open होके sustence करते हैं और 100 days को positive breakout करते हैं तो उपर की तरफ जबरदर्स उचल देखने को मिलेंगे क्योंकि यह जो तीनों level है 15 days level next 9 days level 100 days level यह तीनों नजदी की level है और जब 3-4 DMA level एक साथ होता है तो एक अचानक movement आती है वो upturn movement भी हो सकते हैं downturn movement भी हो सकते हैं लेकिन यह आप आप देखा जाए तो stock नीचे से back bounce करके उपर की तरफ जाने की कोशिच कर रहा है day pivot level को breakout किया है 200 days level को breakout किया है और उपर की तरफ तीनों DMA level जो है नजदी की level है और तीनों एक साथ है तो उपर की तरफ उच्छान मालने की समवना हम यह पर दिखाए दे रहा है अगर 100 days को breakout करते हैं तो उपर की तरफ हमें जबर्द सोचाल देखने को मिलेंगे क्योंकि दूसरी तरफ अगर हम लोग देखें तो यहापर volume को देख सकते हैं आप लोग लेकिन आज की डेट में 20 पिरियोड को breakout किया तो यहापर भी एक uptrend का दिशाय दिखाय दे रहा है हमें और उपर की तरफ हमें डे पीबोट एक स्टॉंग सपोर्ट का का काम करेंगे मेसीड को अगर देखें तो मेसीड अभी इनिशाली सेलिंग सिग्नल पे हैं लेकिन आरेसाई आभी पाइंग पोजिजन में है और ट्रेंड जो है अभी उपर की तरफ है चलिए एक ज़लक देख लेते हैं आरेसाई को यहापर आप लोग देख सकते हैं आरेसाई जो है अब हम वन ओर चार्ट में देख लेते हैं अभी तक हमने वन डेख तो फ्रेंड्स वन ओर चार्ट में अगर हम लोग देखें तो आरेसाई उपर की तरफ हैं एंबसीडी में लान सिग्लन को उपर हैं इनिशाली बाइंग सिग्नल पे हैं जिरु लान के नीचे हैं लेकिन इनिशाली बाइंग सिग्नल पे हैं और यहां पर आप लोग देख सकते हैं इस ट्रोग्राम बार को दीरे दीर ऊपर की तरफ इंकरीज हो रहा है तो यह भी एक इंडिगेट कर रहा है कि स्टॉक उपर जा सकता है उपर जाने की पॉस्पिलिटी है और चार्ट में तो चलि प्रिवियस डे की क्लोजिंग प्राइस के उपर ओपन हुआ और आज की डेट में अच्छागासा हाई भी बनाया जैकर कि जिने कि अप्र प्रिवियस की आज की डेट के ऊपन के उपर हाई बनाया यानि जो उपन प्राइस था है तो फ्रेंस आप लोग देख सकते हैं आज की डेट में जो हैं हाई भी अच्छा गासा बनाया लेकिन क्लोज कितने हुआ खुआ 636.90 यानि प्रिव्यास डे की क्लोजिंग प्राइस के ऊपर उपन हुआ और प्रिव्यास डे की क्लोजिंग प्राइस के ऊपर खुआ अगर हम लोग वी डवल एपी देखे तो 633.74 तो अ नीचे गरनी के संबावना है अधरुवाइस ग्लीन मार्ग जो है strongly buying position में है और delivery volume में आप देख सकते हैं अच्छी कासी volume है 53.36% delivery volume है ओके तो चलिए अब हम buying level selling level देख लेते हैं इससे पहले जानकर देना चाहूंगा फिर से अगर आप लोग मेरी थ्रू आस्तारेट में account open करते हैं तो आप लोगों को nifty option, bank nifty option, stock option, stock future, nifty future, bank nifty future, equity cash, all segment के call फ्री में मिलेंगे फ्रीमापकॉल अपनी paid client को जो करता हूँ स्विंकॉल अगर account open करते हैं तो मुझे WhatsApp कर सकते हैं या फिर call कर सकते हैं और अगर paid service दिलना चाहते हैं तब भी मुझे contact कर सकते हैं 80% एक उरी से साथ call प्रवेट करता हूँ सो विंदा पंदरा से तिन पंदा तक मारा support रहते हैं तो चलिए friends buy entry level रहेगा 639.93 यानी 637 पंबाइ 640 पंबाइ करेंगे target रहेगा 642.10, 643.30, 645.40, 647.10, 649.20 ये 653 होगा friends 653 तो friends यहापर जो आप लोग को दिखाए दे रहे है 623 ये 600, 653 होगा ok friends 653 चलिए अब हम लोग selling entry level देख लेते हैं अगर हम लोग selling position मनाते हैं तो 633.86 के नीचर हम selling position मनाएंगे target रहेगा 631.98, 630.46, 628.94 sorry friends बार-बार call आने के कारण थोड़ा सा डिस्टरफ हो रहा है वीडियो में sorry फिर से उसके बात friends target रहेगा 626.78, 625.46 and 620.98 तो हमें आशा है friends आप लोग को जनकर प्राफ्ट हो चुकिये तो आज कली इतना सा ही वीडियो दिखने करें देने वाद झाल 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 झाल